आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Google Pay एप्लीकेशन में नया account कैसे बनाया जाता है। इसके साथ साथ आप bank account को कैसे ऐड करेंगे और किस तरह से मनी ट्रांसफ़र करेंगे, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Google Pay एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके इसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन भी कर सकते हैं यहीं से। फाइनली ओपन बटन पे क्लिक करेंगे और कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, Google Pay एप्लीकेशन का लोगो, और यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करेंगे जो आपके बैंक के साथ लिंक हो, रजिस्टर हो। तो चलिए हम यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू बटन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वेरीफाई आपका नंबर किया जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वेरीफाई यहाँ पे हो रहा है, तो फ़ोन नंबर वेरीफाइड। तो एक न्यू पेमेंट का ऑप्शन खुलेगा, इसको स्किप कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ऐड bank account, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए क्लिक कर देते हैं और आपका जो भी खाता जिस बैंक में खुला है उस बैंक को आप सेलेक्ट करेंगे। तो मान के चलिए मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में क्लिक करेंगे। अगर दूसरा है तो आप दूसरा पे क्लिक करेंगे। तो अलाउ परमिशन दे देंगे। यहाँ पे सिम वन और टू है, तो जो भी आपका सिम रजिस्टर है अपने बैंक के साथ वो उस पर आप क्लिक करेंगे और फिर से अलाउ का परमिशन आप दे देंगे। और देने के बाद यहाँ पे वेरीफाई आपका नंबर किया जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको अनलिमिटेड पैक से रिचार्ज होनी चाहिए आपके सिम में या नंबर पे, ताकि आपका एसएमएस भेजने की सुविधा उस प्लान के अंदर होनी चाहिए, तब ये आपका वेरीफाई मोबाइल नंबर हो जाएगा। तो यानी कि आपका एसएमएस होनी चाहिए सुविधा जो अभी प्लान आप सेलेक्ट कर रहे हैं, तो ये वेरीफाई मोबाइल नंबर आपका हो जाएगा और bank account भी ऐड यहाँ पे हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद अगर आपको चेक करना है कि मेरा bank account Add हुआ है या नहीं, तो यहाँ पे आप ऊपर में देख सकते हैं एक प्रोफाइल वाले ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे bank account यहाँ पे लिखा हुआ, इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे अगर आपको पिन बनाना है फॉरगेट यूपीआई पिन, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स अंक यहाँ पे इंटर करेंगे और मंथ और एक्सपायरी इंटर करेंगे और यहाँ पे एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा जो कि यूपीआई पिन बनाते समय आता है, वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद आप जो भी पिन बनाना चाहते हैं वो आप बना सकते हैं और इसके बाद कंफर्मेशन में वही आप बना सकते हैं। इसके बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका यूपीआई पिन बन जाएगा।
तो इस तरह से आप यूपीआई पिन भी बना सकते हैं और यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आप पिन से भी लॉगिन कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट से भी लॉगिन कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको बैलेंस चेक करना है तो प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो मेरा पूरी तरीके से यहाँ पे Google Pay Account बन चुका है। तो चलिए प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे बैलेंस चेक करने के लिए। तो bank account पे हमको क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए क्लिक कर देते हैं और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए व्यू बैलेंस अकाउंट है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यूपीआई पिन इंटर करके आप बैलेंस चेक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए स्कैन एंड क्यूआर, तो यहाँ पे आप क्लिक करके किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। तो कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ परमिशन देंगे तो स्कैनर खुल जाएगा। तो यहाँ पे कोई भी क्यूआर कोड को आप जो है स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास गैलरी में कोई भी क्यूआर कोड पड़ा है तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं पेमेंट। इसके साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं बैंक ट्रांसफ़र कर सकते हैं, फ़ोन पे नंबर से आप भेज सकते हैं। उसके बाद यूपीआई आईडी से आप क्यूआर कोड की मदद से पैसा आप ले सकते हैं और यहाँ पे सेल्फ ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। इस तरह से आप Google Pay Account बना सकते हैं और यहाँ पे यूपीआई पिन जनरेट कर सकते हैं और यहाँ पे व्यू बैलेंस भी चेक कर सकते हैं और मनी ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।